Jai Hind दोस्तों, मेरा नाम है निर्भय कौशिक और आपका अपने चैनल जिसका नाम है code Nirbhay, इसमें मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अपने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि लोकल ऑब्जेक्ट क्या होता है, ग्लोबल ऑब्जेक्ट क्या होता है, किस प्रकार से आप ग्लोबल ऑब्जेक्ट को डिक्लेयर और उसका यूज कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल भी मैंने आपको उसका समझाया था। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो मेथड होता है वो आपका outside the class किस प्रकार से डिफाइन होता है। यानी कि अगर आपके पास एक क्लास है और उस क्लास के अंदर आपका मेथड है, जैसे कि अभी हम करते क्या आ रहे थे, एक क्लास के अंदर जो मेथड डिक्लेयर कर रहे थे वही उसी क्लास के अंदर हम उसको डिफाइन कर रहे थे, पर हमारे पास एक ऑप्शन है कि हम उस मेथड को क्लास के बाहर भी डिफाइन कर सकते हैं। तो किस प्रकार से करेंगे वो हम समझेंगे, एक प्रोग्राम भी हम समझेंगे, थ्योरी भी हम सबसे पहले समझेंगे। ठीक है, तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो कृपया इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी ही वीडियोस मिलती रहती हैं। कुछ प्रॉब्लम है आप प्लीज कमेंट कर सकते हैं, आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कर सकते हैं, वो सभी आपकी मर्जी, आपका जो मन में आए वो करिए। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी समय बर्बादी के, समझते हैं क्या चीज होती है ये। There are two ways to define function और methods that belongs to a class. हमेशा आपके दो ही प्रकार होंगे एक फंक्शन को डिक्लेयर या डिफाइन करने के। सो इनसाइड क्लास डेफिनेशन, यानी कि एक ऐसी डेफिनेशन जो कि आपके क्लास के अंदर डिफाइन होती है, और एक ऐसी डेफिनेशन फंक्शन की या मेथड की जो कि आपके क्लास के बाहर होती है, यानी कि outside the class definition. To define a function outside the class definition, अगर आपको एक फंक्शन को या फिर एक मेथड को outside the class define करना है, so you have to declare it inside the class. तो सबसे पहले आपको उस फंक्शन को, उस मेथड को कम से कम डिक्लेयर तो करना ही पड़ेगा उस क्लास के अंदर, and then define it outside of the class. यानी कि सबसे पहले अगर आपको एक मेथड को क्लास के बाहर डिफाइन करना है तो सबसे पहले आपको उस क्लास के अंदर जाकर उसे डिक्लेयर तो करना पड़ेगा, बाद में आप उसे बाहर को यूज कर सकते हैं। ठीक है, this is done by specifying the name of the class. ये किस प्रकार से होता है आपका, सबसे पहले आपको लिखना है class name, follow the scope resolution, उसके बाद लिखना है आपको स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर, then आपको लिखना है फंक्शन का या फिर मेथड का नाम। ठीक है, तो ये सिंटेक्स आपके सामने नीचे लिखा हुआ है। सबसे पहले आपको लिखना है रिटर्न टाइप, जो भी आपका फंक्शन या मेथड जो भी आपको रिटर्न कर रहा है वो रिटर्न टाइप आपका यहाँ पर आएगा। Then आपको क्लास नेम लिखना पड़ेगा और आपको स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर लिखना पड़ेगा। स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर का आपको यूज पता था, आपके जो ग्लोबल वगैरह आपको यूज करना है एक बॉडी से दूसरी बाहर वाली बॉडी का, अगर आपको ऑब्जेक्ट या फिर मेथड या फिर आपके वेरिएबल यूज करना है तो आपको स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर का यूज करना पड़ता है। तो स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर तो आपका यहाँ पर इसलिए है। साथ में अब बात आती है कि क्लास नेम क्यों है। देखिए क्लास नेम यूं है कि अगर आपके पास मल्टीपल मेथड नेम है और सभी का नाम अगर आपका सेम भी है बाई चांस, तो कैसे पता चलेगा कौन सा मेथड आपका किस क्लास का है। तो इसलिए यहाँ पर पहले आपको क्लास नेम लिखना पड़ेगा, वो आपको बताएगा कि ये जो भी मेथड का नाम है, ये जो भी मेथड है वो इस क्लास से बिलोंग करता है। ठीक है, तो class then scope resolution operator, then method का नेम, और अगर आपके पैरामीटर है तो वो भी यहाँ पर आ जाएंगे और मेथड की जो भी बॉडी होगी वो आपके यहाँ पर आ जाएगी। तो ये है एक सिंटेक्स, ये है एक लिखने का तरीका। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक छोटा सा प्रोग्राम बनाते हैं, एक एग्जांपल आपको समझाते हैं। चलते हैं अपने बीएस कोड एडिटर पर। तो यहाँ पर सबसे पहले हमेशा की तरह हमें लिखना पड़ेगा हैश इंक्लूड आईओ स्ट्रीम, और मैंने यहाँ पर गलती से आई स्ट्रीम कर दिया, तो आईओ स्ट्रीम Using name space S T D, then एक क्लास का नाम आपको लिखना है, और क्लास का नाम क्या हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, हम लिख देते हैं यहाँ पर टेस्टिंग, इसकी बॉडी लगाई। अब याद रखना है आपको क्लास टेस्टिंग जैसे ही आपका आप उसके बॉडी को ओपन करते हैं तो लास्ट में आपको यहाँ पर सेमीकोलन जरूर लगाना पड़ेगा, यही इसका सिंटेक्स होता है। अगर आप ये नहीं लगाते तो एक एरर आपके सामने बार बार आता रहेगा, तो इसे मत भूलिएगा, सेमीकोलन जरूर लगाना है। मैं विशेषकर इसको आपको हर वीडियो में बताता ही बताता हूँ। तो सेमीकोलन आपका लग गया। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अब अगर आपको एक फंक्शन को डिफाइन करना है outside the class, outside the class अगर आपको डिफाइन करना है तो आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, उस मेथड को जिसको आप डिफाइन करने वाले हैं बाहर इस क्लास से, उसको आपको सबसे पहले डिक्लेयर करना पड़ेगा इसी क्लास के अंदर। तो हम क्या करते हैं, पहले तो हम पब्लिकली इसको यूज करने वाले हैं, तो इसलिए हम पब्लिक Access Specifiers को यहाँ पर लगा देते हैं इस प्रकार से। Then अगर हमें एक फंक्शन यूज करना है, सपोज कीजिए हमें वॉइड उसका रिटर्न टाइप होगा, मेथड का नाम आपका डिस्प्ले है सपोज कीजिए, तो फंक्शन आपका रिटर्न कर रहा है वॉइड, मेथड का नाम है आपका डिस्प्ले या फिर फंक्शन का नाम है आपका डिस्प्ले, पैरामीटर हम यहाँ पर ले नहीं रहे। अगर हम यहाँ पर लगा देते हैं सीधे सीधे सेमीकोलन, तो इसका मतलब क्या है, ये जो था आपका वो हो गया यहाँ पर अभी डिक्लेरेशन। वो क्या है आपका अभी डिक्लेरेशन है, क्योंकि हमने इसकी बॉडी नहीं लिखी है। डेफिनेशन क्या है, एक मेथड की बॉडी लिख देना, वो काम क्या कर रहा है वो आपको बताना है, तो वो होता है आपका डेफिनेशन। तो यहाँ पर अभी आपने क्या किया, डिक्लेरेशन किया। तो अगर आपको ये डिस्प्ले नाम के मेथड को बाहर डिफाइन करना है इस क्लास से, टेस्टिंग नाम के क्लास से अगर आपको बाहर डिफाइन करना है तो आपको सबसे पहले इसे डिक्लेयर तो करना ही पड़ेगा। तो आपने ये कर दिया यहाँ पर डिक्लेयर। अब सिंटेक्स क्या आता है हमारा डिफाइन करने का क्लास से बाहर, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, उस मेथड का आपको लिखना है रिटर्न टाइप। तो रिटर्न टाइप क्या है आपका, वॉइड। Then आपको लिखना है क्लास का नाम, तो क्लास का नाम क्या है आपका, टेस्टिंग है। उसके बाद आपको क्या लिखना है, स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर का लगाना है। उसके बाद आपको क्या लिखना है, मेथड का नाम लिखना है जो भी आपने डिक्लेयर किया उस क्लास के अंदर, तो वो क्या है आपका डिस्प्ले है। अगर इसके पैरामीटर है तो पैरामीटर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आपको ये पैरेंथेसिस इस प्रकार से छोड़ देने हैं। अगली बार क्या करना है, इसकी बॉडी बनानी है और इस बॉडी के अंदर आप कुछ भी लिख सकते हैं। मैं लिख देता हूं यहाँ पर आउटपुट, यहाँ लिख देता हूं outside, sorry outside the class, इस प्रकार से आप कुछ भी लिख सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। तो यहां पर क्या किया आपने, सबसे पहले आपको करना क्या है ये समझिए, एक मेथड का नाम लिखना है, उसका रिटर्न टाइप आपको नॉर्मल लिख देना है। तो यहाँ पर आपका वॉइड भी आ गया, यहाँ पर आपका, और यहाँ पर आपका डिस्प्ले भी आ गया। अब उसके बीच में आपको क्या करना है, आपको बताना पड़ेगा ये डिस्प्ले नाम का जो मेथड है वो किस क्लास को बिलोंग कर रहा है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, क्लास का नाम लिखना पड़ेगा। अब क्योंकि जो आपका डिस्प्ले नाम का मेथड है वो आपका इस क्लास की बॉडी के अंदर लिखा हुआ है, तो इसलिए आपको यहाँ पर स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर का भी यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपने क्या किया, इसकी बॉडी लिख दी, यानी कि आपने यहाँ पर ये डिफाइन कर दिया। तो ये क्या हुआ आपका outside the class आपका डेफिनेशन हो गया। तो अब हम क्या करते हैं, एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, एक नॉर्मल सा एक मेथड लेते हैं, मेन मेथड, और क्योंकि आपका मेन मेथड जो है वो आपका रिटर्न कर रहा है इंट, तो आप लिख देंगे यहाँ पर रिटर्न जीरो इस प्रकार से।
और यहाँ पर आप क्या करेंगे, एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो Class का नाम, Class का नाम क्या है आपका, Class का नाम है आपका टेस्टिंग। एक ऑब्जेक्ट बना दीजिए जिसका नाम आप रख सकते हैं ओबीजे, या फिर आप जो भी आपका मन करे वो। तो ओबीजे यहाँ पर लिख दिया हमने, या फिर ऑब्जेक्ट हमने लिख दिया, ठीक है, ऑब्जेक्ट ही लिख दिया। और यहाँ पर आप इस ऑब्जेक्ट की मदद से लिखेंगे ऑब्जेक्ट डॉट डिस्प्ले, तो ये प्रॉपरली आपका काम करेगा। तो कंट्रोल से सेव करते हैं, कंपाइल करने की कोशिश करते हैं, कंपाइल किया और यहाँ पर हमने इसे रन किया। रन जैसे ही हमने किया तो यहाँ पर आया outside the class, यानी कि ये outside the class भी काम कर रहा है। तो अगर आपको एक डिफाइन करना है मेथड outside the class, आप इस प्रकार से कर सकते हैं। ये syntax आपके समझ में आ गया होगा, ये प्रोग्राम आपके समझ में आ गया होगा। तो आज इस video में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये प्रोग्राम समझ में आया होगा, एग्जाम्पल आपको समझ में आया होगा, थ्योरी आपको समझ में आई होगी। कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है, प्लीज कमेंट कर दीजिए। कोई आपका सजेशन है, प्लीज कमेंट कर दीजिए। अगर कोई फीडबैक है, नेगेटिव है चाहे पॉजिटिव है, कमेंट कर दीजिए। रुकना नहीं है कमेंट करने से। अगर आप सपोर्ट करेंगे आपको ऐसी ही वीडियोस मिलती रहेंगी। आज C++ से रिगार्डिंग है, कल आपके पाइथन से भी होंगी, जावास्क्रिप्ट से भी होंगी, तो हर प्रकार की आपको वीडियो मिलेंगी। बस आपको करना क्या है, आपको कमेंट करना है, वीडियो को लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है इस चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया। तो दोस्तों आज इस video में सिर्फ इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए और धन्यवाद।